अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to my channel. Ramzan special में आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ में शेयर कर रहा हूँ चिकन डोनट बनाने की रेसिपी। चिकन डोनट बहुत ही क्विकली बनकर तैयार हो जाते हैं और ये बहुत मज़े के बनकर तैयार होते हैं। फैमिली में सबको पसंद आते हैं और बनाने में बहुत ईजी होते हैं। आप लोग इन डोनटों को आजकल रमज़ान में बनाइए या फिर इवनिंग स्नैक्स में बनाइए। तो चलिए आइए आज की इस रेसिपी को स्टार्ट करते हैं और हम देखते हैं चिकन डोनट बनाने के लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत होगी और किस तरीके से बनाकर हम तैयार करेंगे। चिकन डोनट बनाने के लिए सबसे पहले एक मिक्सी का जार लेंगे और जार लेने के बाद में इसमें 250 ग्राम boneless चिकन ऐड कर देंगे। चिकन को धोकर मैंने एक छन्नी पे रखा था ताकि इसका एक्स्ट्रा पानी निकल जाए। चिकन इसमें ऐड करने के बाद में अब यहाँ पर इसमें एक टेबल स्पून ginger garlic paste add कर देंगे। पाउडर मसालों में यहाँ पर इसमें हाफ़ टी स्पून zeera powder ऐड कर देंगे। इसी के साथ में यहाँ पर मैं इसमें हाफ़ टी स्पून garam masala powder add कर दूँगा। Garam masala powder ऐड करने के बाद में इसमें यहाँ पर हम हाफ़ टी स्पून लाल मिर्चों का पाउडर ऐड कर देंगे और इसी के साथ में एक टीस्पून नमक ऐड कर देंगे। नमक और मिर्ची आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। मसाले इसमें ऐड करने के बाद में दो टेबल स्पून बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऐड कर देंगे और इसी के साथ में तीन हरी मिर्चें इसमें काट कर ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर मैंने हरी मिर्चें ली हैं, इन्हें इस तरीके से मोटा मोटा चॉप कर देंगे। इसमें हरी मिर्च ऐड करने के बाद में एक मीडियम साइज़ की प्याज लेंगे और प्याज को भी रफली चॉप कर कर इसमें ऐड कर देंगे। प्याज इसमें ऐड करने के बाद में अब यहाँ पर इसमें quarter cup mozzarella cheese add कर देंगे। चीज़ ऐड करना बिल्कुल optional है, आपके पास है तो आप ऐड कर दीजिएगा, वरना इसे स्किप कर दीजिएगा। चीज़ ऐड करने के बाद में इसमें दो टेबल स्पून butter ऐड कर देंगे और butter ऐड करने के बाद में एक वाइट ब्रेड का स्लाइस इसमें ऐड कर देंगे तोड़ के। स्लाइस ऐड करने के बाद में इसके लिड को कवर कर देंगे और इसे अच्छे से ब्लेंड करके इसका कीमा बना लेंगे। अच्छी तरीके से यहाँ पर इसे अच्छे से ब्लेंड करने के बाद में अब एक बाउल में निकाल लेंगे। बाउल में निकालने के बाद में इसमें दो उबले हुए आलू ऐड कर देंगे। मैंने दो मीडियम साइज़ के आलू लिए, उसे प्रेशर कुक किया। प्रेशर कुक करने के बाद में आलू को ठंडा करके कद्दूकश कर लिया। आलू यहाँ पर इसमें हम बाइंडिंग के लिए इस्तेमाल करेंगे। तो आलू को इसमें ऐड करने के बाद में कीमे में अच्छी तरीके से आलू को मिला लेंगे। कद्दूकश किए आलू हैं तो इसमें कोई भी लम्स नहीं होगा, तो इसलिए आप कद्दूकश कर लीजिएगा आलूओं को। अच्छे से कीमे में आलू मिलाने के बाद में यहाँ पर हमारा डोनट का मिक्सचर जो है वो बनकर बिल्कुल रेडी हो चुका है। डोनट का मिक्सचर रेडी करने के बाद में अब हाथों पर अच्छी तरीके से ऑयल अप्लाई कर लेंगे। हाथों पर ऑयल इसलिए लगाएंगे ताकि जब हम डोनट बनाएं तो चिकन का जो मिक्सचर होगा वो हाथों पर नहीं चिपकेगा। अच्छे से ऑयल अप्लाई करने के बाद में अब थोड़ा सा यहाँ पर एक पोर्शन लेंगे इस तरीके से और यहाँ पर पहले हम इसे कटलेट का शेप दे देंगे। जिस साइज़ के हम कटलेट बनाकर तैयार करते हैं बिल्कुल उसी तरीके से हम कटलेट बनाएंगे, उसी साइज़ के बनाकर तैयार करेंगे। तो इस तरीके से यहाँ पर कटलेट बनाने के बाद में अब यहाँ पर हम चिकन डोनट बना रहे हैं तो इसे डोनट का शेप देंगे। आप इसे ऐसे भी फ्राई कर सकते हैं। डोनट का शेप देने के लिए यहाँ पर हम कोई भी लिड ले लेंगे और लिड लेने के बाद में इसे इस तरीके से कट कर देंगे। यहाँ पर मैंने बॉटल का कैप लिया है तो उससे मैं इसे कट कर दूँगा।
तो आपने देखा कितनी आसानी से यहाँ पर डोनट का शेप आ गया और इस तरीके से यहाँ पर इसे क्लीन कर देंगे। तो डोनट बनकर बिल्कुल रेडी हो चुका है, इसे एक प्लेट में रख देंगे। अब यहाँ पर मैं आपको दूसरे मेथड से बनाना सिखाता हूँ। पहले आपको बिल्कुल उसी तरीके से बनाना है जिस तरीके से हम कटलेट बनाते हैं उस तरीके से बना लेना है। इस तरीके से कटलेट बनाने के बाद में अब यहाँ पर इसे डोनट का शेप देंगे। तो यहाँ पर हम किसी भी लिड का इस्तेमाल नहीं करेंगे, हम अपनी उंगली यानी अपनी फिंगर से ही डोनट का शेप दे देंगे। तो इस तरीके से फिंगर से यहाँ पर हम इसमें इस तरीके से होल्ड कर देंगे तो हमारा जो कटलेट होगा वो डोनट की शेप में आ जाएगा। तो आपको जो भी तरीका इजी लगे उस तरीके से आप डोनट बना लीजिएगा। दो तरीके मैंने आपके साथ में शेयर कर दिए। तो यहाँ पर डोनट बनकर तैयार हो चुका है, इसे भी एक प्लेट में रख देंगे और इसी तरीके से बाकी सारे डोनट रेडी कर लेंगे। डोनट रेडी करने के बाद में आप डोनट की कोटिंग करेंगे। तो कोटिंग करने के लिए मैंने एक कप fresh bread क्रम लिया है और इसी के साथ में एक अंडा लिया है। यहाँ पर अंडे में हम कुछ चीज़ें ऐड करेंगे। तो सबसे पहले मैं इसमें दो टेबल स्पून दूध ऐड कर दूँगा। दो टेबल स्पून दूध ऐड करने के बाद में मैं इसमें एक टीस्पून काली मिर्चों का पाउडर और एक टीस्पून नमक ऐड कर दूँगा। इन दोनों चीज़ों को ऐड करने के बाद में अंडे को अच्छे से फेंट लेंगे। तो यहाँ पर मैंने अंडे को अच्छे से फेंट लिया है। अब यहाँ पर हम डोनट की कोटिंग करेंगे। तो कोटिंग करने के लिए सबसे पहले डोनट लेंगे और डोनट को इस तरीके से अंडे में डिप करेंगे। अच्छे से अंडे में डिप करने के बाद में हम इसे ब्रेड क्रम में ऐड रख देंगे। तो अब यहाँ पर हम ब्रेड क्रम में कोट करेंगे। तो इस तरीके से ब्रेड क्रम की प्लेट में डोनट को रखने के बाद में इसे अच्छे से कोट कर लेंगे। हाथ से दबाते हुए और डोनट को घुमाते हुए कोट करेंगे अच्छी तरीके से। तो यहाँ पर हमारे डोनट की कोटिंग होकर रेडी हो चुकी है। इसी तरीके से सब डोनट की कोटिंग कर लेंगे। पहले अंडे में कोट करेंगे, फिर ब्रेड क्रम में कोट करेंगे। तो डोनट्स की यहाँ पर कोटिंग होकर तैयार हो चुकी है। इसी तरीके से मैंने सारे डोनट की कोटिंग कर ली। अब यहाँ पर आप डोनट को फ्रीज़ भी कर सकते हैं। आप पहले इसे एक घंटे के लिए फ्रीज़र में रख दीजिए। जब ये अच्छे से सेट हो जाएगा उसके बाद में इसे निकाल कर जिपलॉक बैग में डालकर या फिर एयर टाइट कंटेनर में डाल कर आप इसे फ्रीज़ कर सकते हैं पंद्रह दिन के लिए। डोनट को फ्राई करने के लिए एक पैन में ऑयल गर्म होने के लिए रख देंगे। ऑयल को मीडियम फ्लेम पे अच्छी तरीके से गर्म कर लेंगे। जब ऑयल मीडियम फ्लेम पे अच्छी तरीके से गर्म हो जाएगा तो इसमें एक एक करके डोनट ऐड कर देंगे। फ्लेम को मीडियम पे ही रखेंगे और मीडियम फ्लेम पे ही डोनटों को फ्राई कर कर रेडी करेंगे। अगर हम डोनटों को हाई फ्लेम पे फ्राई कर लेंगे तो डोनट जो होंगे वो ऊपर से सिक जाएंगे, अंदर से बिल्कुल कच्चे रहेंगे। तो यहाँ पर डोनट ऐड करने के बाद में मीडियम फ्लेम पे इसे ऐसे ही फ्राई होने देंगे तीन से चार मिनट के लिए। तीन से चार मिनट के बाद में इसकी साइड चेंज करेंगे। डोनट को फ्राई होते हुए यहाँ पर चार मिनट हो गए हैं मीडियम फ्लेम पे। अब डोनट की साइड को चेंज कर देंगे। तो यहाँ पर एक साइड से डोनट फ्राई होकर तैयार हो चुका है। अब दूसरी साइड से इसे सेक लेंगे, बिल्कुल इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे। मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करेंगे दूसरी साइड से भी चार मिनट के लिए। तो यहाँ पर डोनटों को फ्राई होते हुए चार मिनट हो गए हैं। दूसरी साइड से भी दो डोनट हमारे जो हैं वो दोनों साइड से फ्राई हो गए हैं। अब गैस के फ्लेम को हाई करेंगे और हाई फ्लेम पे इसे एक मिनट के लिए इस तरीके से अलट पलट कर सेक लेंगे ताकि डोनट के ऊपर की जो कोटिंग है वो अच्छे से सिक जाए।
तो डोनट हमारे सिक कर बिल्कुल तैयार हो चुके हैं। यहाँ पर गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और उसे टिश्यू पेपर पर निकाल लेंगे। पहले इसे टिश्यू पेपर पर निकाल के रखेंगे, उसके बाद में इसे डिश आउट कर कर आपको दिखाएंगे। तो बिल्कुल इसी तरीके से सब डोनट फ्राई करते जाएंगे और उन्हें डिश आउट करेंगे। लीजिए व्यूअर्स, हमारे लाजवाब से यूनिक से चिकन डोनट बनकर रेडी हो चुके हैं। बहुत ही मज़े के, बहुत ही गज़ब के बनकर तैयार होते हैं। इसे बनाना भी बहुत ज़्यादा आसान होता है और ये सबको पसंद आते हैं। आपको हमारी आज की ये डोनट की रेसिपी कैसी लगी हमें ज़रूर बताइएगा। आप इस डोनट की रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको काफ़ी पसंद आएगी। आपको हमारी आज की वीडियो और रेसिपी अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपनी फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर कीजिएगा। हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो आपसे मेरी हम्बल रिक्वेस्ट है, सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। साथ ही बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा, उससे हमारी आने वाली हर नई रेसिपी और हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचेगा। हम इसी तरीके की मज़ेदार सी रमज़ान की रेसिपी अपने चैनल पर लाते रहेंगे। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।